नमस्कार, मैं अंजलि मिश्रा, स्वागत है आप सभी का the news में। आपको बता दें कि चिराग पासवान ने विपक्ष पर जमकर निशाना साधा और उन्होंने तेजस्वी यादव पर भी कटाक्ष किया और कहा कि 4 सीट जीतकर आखिर किस बात का इतना घमंड कर रही हैं वो। वहीं दूसरी तरफ आपको बता दें कि चिराग पासवान और कंगना रनौत को ये संसद में एक साथ देखकर अब ये कह सकते हैं कि सुर्खियां बटोर रहा है इनका ये मिलना जुलना, और लोग इस पर तरह तरह के रिएक्शन दे रहे हैं। और इसी के साथ चिराग पासवान ने विपक्ष पर निशाना साधते हुए कहा है, हार के डर से दलित कार्ड जो है Congress खेलती है। जी हाँ, बिल्कुल सही सुना आपने, यानी साफ तौर पर चिराग पासवान जो है इस वक्त लोक जनशक्ति पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जो है लगातार फॉर्म में नजर आ रही हैं, केंद्रीय खाद्य और प्रसारण मंत्री बन चुके हैं और इसके बाद से लगातार चिराग पासवान काफी ज्यादा एक्टिव नजर आ रही हैं और बयानबाजियों का दौर इन दोनों के बीच में देखने के लिए मिल रहा है। दरअसल एक मीडिया से इंटरेक्शन के दौरान चिराग पासवान ये बात कहते नजर आए कि 4 सीट जीतकर इतना घमंड, हाँ बताइए किस बात का इतना घमंड है। वो बयान का जवाब दे जो है मुझे देना है मेरे छोटे भाई को कि जहां पर उन्होंने कहा था कि चुनाव हारने के लिए उन्होंने मुझे बधाई दी थी। उन्होंने कहा था कि उनके पास जानकारी आई हुई है कि ठीक से सारी चीजें नहीं हो रही है, तो उन्होंने कहा कि जिसकी पार्टी के नेता ही उन्हें गलत जानकारी देते हैं, क्या क्या जानकारी दिए थे, पूरा मिसमैनेज चुनाव है, कुछ नहीं हो रहा है, खाता तक नहीं खोल पाएंगे हाजीपुर से। तो उन्होंने कहा कि भाई हकीकत में नादान है, जानकारी की समझ नहीं रखते हैं, उनको पता ही नहीं है कि ग्राउंड रियलिटी क्या है और ऐसे में सिर्फ बड़े बयान देने से देश या प्रदेश की राजनीति को वो जो है सिद्ध नहीं कर सकते हैं। तो ये बात जो है चिराग पासवान द्वारा कही गई। चिराग पासवान ने, आप सब देख सकते हैं कि किस तरीके से तेजस्वी पर जो है निशाना इस मामले को लेकर साधा है और अपनी तरफ से प्रतिक्रियाएं दी। तो वहीं आपको बता दें कि लोक जनशक्ति पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष और केंद्रीय खाद्य और प्रसारण मंत्री चिराग पासवान ने विपक्ष पर भी जमकर निशाना साधा। चिराग ने Congress के नेतृत्व वाले विपक्ष पर दलितों का अपने फायदे के लिए इस्तेमाल करने का आरोप लगाते हुए एक पोस्ट डाला था, जिसमें उन्होंने लिखा है कि Congress को जब अपनी हार सुनिश्चित लगती है तो वो दलितों का सहारा लेती है। तो संसद में उनके पास संख्या नहीं, फिर भी उन्होंने लोकसभा अध्यक्ष पद के लिए अपना उम्मीदवार खड़ा कर दिया था। चिराग पासवान ने सोशल मीडिया पर आधिकारिक जो है हैंडल से पोस्ट करते हुए लिखा था कि जब भी Congress के नेतृत्व वाले विपक्ष को लगता है कि उनकी हार अब निश्चित है तो वे दलित कार्ड खेल देते हैं। 2002 में जब उन्हें पता था कि वे उपराष्ट्रपति का चुनाव हार रहे हैं तो उन्होंने सुशील कुमार शिंदे जी को उम्मीदवार घोषित किया था। इसी तरह 2017 में जब उन्हें पता था कि वे राष्ट्रपति पद का चुनाव हार रहे हैं तो उन्होंने मीरा कुमार जी को नामांकित किया था। अब जब उनके पास 2024 में लोकसभा अध्यक्ष पद के लिए चुनाव के लिए स्पष्ट रूप से उनके पास संख्या बल नहीं है तो वो Congress के दलित नेता के सुरेश जी को नामांकित कर रहे हैं। चिराग पासवान के सवाल उठाए कि विपक्ष के लिए क्या दलित नेता केवल और केवल प्रतीकात्मक उम्मीदवार है लोकसभा अध्यक्ष पद के लिए। आपको बता दें कि मंगलवार को सत्ता पक्ष और विपक्ष के बीच आम सहमति नहीं बन सकी। इसके बाद बुधवार को Congress विपक्ष की ओर से जो है Congress सांसद केडी कुन्नी सुरेश ने अपना नामांकन दाखिल कर दिया था मंगलवार को, और NDA की से पिछली लोकसभा के निचले सदन में अध्यक्ष रहे Om Birla ने अपना नामांकन दाखिल किया था। जिसके बाद बुधवार को बिना किसी विरोध के, बिना किसी अगर आप कहेंगे कि दिक्कत का सामना किए हुए Om Birla ने इतिहास रचते हुए एक बार फिर से उन्होंने लोकसभा अध्यक्ष की जो कुर्सी है, lok sabha speaker की जो कुर्सी है, उन्होंने संभाली। जिसके बाद कहा जा रहा था कि Rahul Gandhi leader of opposition बनने के बाद ये जो पहला टास्क था, जिस टास्क में काफ़ी ज़्यादा बवाल होने की उम्मीद थी, काफ़ी ज़्यादा अगर आप कहेंगे कि दाव पेच लगने की उम्मीद थी, वो पहला टास्क ही जो है वो हार चुके हैं। पहले ही टास्क में इन्होंने सरेंडर कर दिया है। यानी साफ तौर पर जिस तरीके की स्थिति सदन में देखने के लिए मिली, कहा जा रहा था कि विपक्ष इस मामले को लेकर जो है प्रतिक्रिया देगा, विपक्ष इस मामले को लेकर जो है रिएक्ट करेगा, रिएक्शन देगा, बट ऐसा बिल्कुल भी होता नजर नहीं आया, क्योंकि साफ तौर पर विपक्ष का नंबर गेम का खुलासा जो है वो सबके सामने हो जाता। जैसे कि बयानबाजी की भी की गई थी कि जैसे इमरजेंसी का भी मुद्दा चल रहा था तो Congress के लोग चला रहे थे, लेकिन समाजवादी पार्टी और टीएमसी चुपचाप जो है बैठी हुई थी। Rahul Gandhi कभी इधर देखते कभी उधर देखते कि सोचते कि करना क्या है। तो कहीं ना कहीं जो इंडी गठबंधन है उसमें फूट पड़ चुकी है और इसी वजह से उन्होंने किसी चीज़ को लेकर हंगामा नहीं किया या स्टैंड नहीं लिया, वरना उनकी पोल खुल जाती कि इनका जो नंबर गेम है अब लोकसभा चुनाव के बाद पूरी तरीके से खत्म होता नजर आ रहा है, क्योंकि सब जो पार्टियां हैं वो अपने अपने कामों में व्यस्त हो गई हैं और विधानसभा चुनाव की तैयारी कर रही हैं। तो वहीं दूसरी तरफ आपको बता दें कि संसद में हर चीज हंगामा, पानी का मुद्दा, इमरजेंसी का मामला चल रहा था। उस वक्त एक और तस्वीर थी जिसने सभी का ध्यान अपनी तरफ बटोरा और वो तस्वीर थी बॉलीवुड एक्ट्रेस कंगना रनौत और जो है आपको बता दें कि चिराग पासवान की, जहां पर दोनों एक दूसरे से मिलते, हाथ मिलाते, गले मिलते नजर आए और ये आप कह सकते हैं कि कैमरे में कैद हो गया। जिसके बाद इस पर तरह तरह की प्रतिक्रियाएं आनी तो अगर आप कहेंगे कि लाजमी थी। अब दरअसल हुआ ये कि बाकी लोग हर चीज को लेकर चर्चा कर रहे थे, लेकिन चिराग पासवान और कंगना रनौत एक दूसरे से मुलाकात जो है करते नजर आए। तो बॉलीवुड एक्ट्रेस कंगना रनौत लोकसभा चुनाव जीतने के बाद से ही लगातार जो है सुर्खियों में है। भारी मतों से मंडी लोकसभा सीट जीतने के बाद अब उन्होंने लोकसभा सदस्य के रूप में शपथ ग्रहण की। इसी बीच कंगना का एक वीडियो सामने आया जिसमें वो केंद्रीय मंत्री चिराग पासवान संग हाथों में हाथ डाले संसद पहुंची। सामने आए वीडियो में कंगना रनौत साड़ी में बेहद खूबसूरत दिखी। चिराग संग उनकी हंसी ठिठोली देखकर हर कोई ये सोचने पर विवश है कि आखिर दोनों के बीच क्या पक रहा है। कुछ लोगों ने तो कह दिया है कि ये दोनों नए सांसद बेस्टी हैं। अब आपको बता दें कि एक वीडियो जो सामने आया जिसमें संसद भवन के बाहर कंगना रनौत को चिराग पासवान के साथ देखा जा सकता है। जिस समय लोकसभा अध्यक्ष पद के लिए संसद में चुनाव हुआ, जिसके लिए सभी नवनिर्वाचित सांसद संसद पहुंचे, इसी दौरान चिराग पासवान को देख कंगना रनौत खुशी से झूम उठी। पहले दोनों ने एक दूसरे से हाथ मिलाया, फिर इसके बाद दोनों को गले लगाया। आगे वीडियो में देखा दोनों ने किसी बात पर ठहाके लगाते हुए ताली मारते दिख गए। दोनों का यह खुशनुमा मोमेंट कैमरे में कैद हो गया। बता दें कि कंगना रनौत की तरह ही चिराग पासवान भी एक्टर से राजनेता बने। चिराग ने साल 2011 में फिल्म मिले ना मिले हमसे डेब्यू किया था।
इस फिल्म में मुख्य भूमिका के तौर पर चिराग पासवान थे, जबकि इसकी लीड एक्ट्रेस जो है कंगना रनौत थी। और अब दोनों जो है अगर आप कहेंगे राजनीति में भी एक साथ आकर नाम कमाते हुए नजर आ रहे हैं। कंगना रनौत ने भी बहुत बेहतरीन जीत जो है दर्ज की है और दोनों को लेकर काफ़ी अगर आप कहेंगे कि चर्चा जो है होती रहती है। जिस तरीके से दोनों एक दूसरे के साथ मिलते हैं, दोनों एक दूसरे के साथ जो है आप कह सकते हैं खुश नजर आते हैं, तो लोग उन्हें अब कह रही है कि ये नए जो है दो सांसद आप कह सकते हैं बेस्टीज बताते हैं। तो कुछ लोग जो है इनकी जोड़ी को लेकर भी जो है तरह तरह के बयान देते हैं। यानी साफ तौर पर जो है संसद में अब इन दो लोगों की जोड़ी को भी काफ़ी ज़्यादा लोगों द्वारा पसंद किया जा रहा है और इसे लेकर लोग काफ़ी ज़्यादा खुश भी नजर आते हैं कि दोनों काफ़ी अच्छे जो है एक साथ नजर आते हैं, काफ़ी हंसी ठिठोली भी करते रहते हैं। और साफ तौर पर चिराग पासवान जो है अब उनके ऊपर जिम्मेदारियां बढ़ गई हैं। पहले भी वो काफ़ी ज़्यादा बयानबाजी कर रहे थे, आक्रामक नजर आ रहे थे। बिहार में उनकी वजह से जितनी सीटें उन्हें दी गई थी उन सभी सीटों पर उन्होंने जीत दर्ज की और बेहतरीन प्रदर्शन किया उन्होंने। उनके बेहतरीन प्रदर्शन का ही अगर आप कहेंगे कि उनको फल मिला कि उनको केंद्र में मंत्री बनने का अवसर मिला। और जब उस वक्त उनसे पूछा जा रहा था तो उन्होंने कहा था कि सीट की कोई लालसा नहीं है, बस काम करना है। लेकिन फिर भी प्रधानमंत्री Narendra Modi ने उन्हें केंद्र में जगह दी, क्योंकि उनके द्वारा बिहार में बहुत अच्छे तरीके से मैनेजमेंट किया गया था, बहुत अच्छे तरीके से प्रदर्शन किया गया और जो है इनकी कई सारी सीटें जो है BJP के खाते में गई और इसे बड़ी जीत के तौर पर देखा जा रहा था, क्योंकि जब इस बार NDA चुनाव जीती और सरकार में बैठी तो दो जगह पर अहम रोल दो राज्यों द्वारा निभाया गया। पहला तो टीडीपी द्वारा और दूसरा जो है बिहार नीतीश कुमार द्वारा। और इस दौरान जिन लोगों ने काफी मेहनत की उन लोगों को मंत्री पद से नवाजा गया, जिसमें एक नाम चिराग पासवान का भी था। तो ऐसे में हमने आपको जो पूरा मामला है ये बड़े विस्तार से बताया है कि पूरा मामला क्या है। इस मामले पर अब आपकी भी जो राय हो हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर से जरूर साझा करिएगा। धन्यवाद।